Hi welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करते हैं। और मैंने गलती से यहाँ पर लिख दिया है फाइव, तो मैं इसको लिख देता हूँ सिक्स। चलिए, तो ये क्वेश्चन कर रहा है find the largest number of three digits. हमें थ्री डिजिट का लार्जेस्ट नंबर बताना है which is a perfect square, जो perfect square होना चाहिए। तो इसका भी हम सोल्यूशन करेंगे क्वेश्चन फाइव की तरह दो मेथड से। और पहला मेथड है by inspection method, by inspection by inspection method. Okay, तो इंस्पेक्शन मेथड में क्या करते हैं कि हम इंस्पेक्ट करते हैं। जैसे कि हम शुरुआत करेंगे 25 से लेकर के, यदि ये बताइए 25 में 25 से मल्टीप्लाई करें तो हम देखते हैं कि क्या मतलब किस डिजिट का Perfect Square आता है। हम ये जानते हैं कि Perfect Square जो होता है दो फैक्टर्स का प्रोडक्ट होता है, दो इक्वल फैक्टर्स का। तो 25 25 क्या होगा, 625 होगा। ये जो है थ्री डिजिट का नंबर है लेकिन बहुत छोटा है, तो 26 में करते हैं। 26 इंटू ट्वेंटी सिक्स करेंगे तो क्या आएगा, तो ट्वेंटी सिक्स का जो Square होता है वो सिक्स सेवेंटी सिक्स होता है, तो ये भी नहीं है, ये भी मतलब कम आ रहा है। Twenty seven into twenty seven करते हैं। देखिए जब तक करते रहेंगे तब तक मल्टीप्लाई करते रहें, रहते रहेंगे जब तक कि थ्री डिजिट का लार्जेस्ट नंबर ना मिल जाए। ओके, तो ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन कितना हो जाएगा, सेवन ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। और twenty eight into twenty eight क्या आ जाएगा, यह आ जाएगा seven hundred eighty four. Okay, twenty nine आप मल्टीप्लाई करके देख लीजिएगा, ये सही है बिल्कुल। तो twenty nine into twenty nine करेंगे एट हंड्रेड फोर्टी वन आता है, मल्टीप्लाई करके देख लीजिए। और उसके बाद करेंगे देखिए थर्टी इंटू थर्टी करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन और डबल जीरो बढ़ा देंगे, नाइन हंड्रेड आएगा। ओके, अब जो है नाइन हंड्रेड के पास पहुँच गए हैं। अब thirty one into thirty one करते हैं तो कितना आएगा, यह आ जाएगा नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन। अब यदि हम thirty two into thirty two करते हैं तो ये दो इक्वल फैक्टर्स के जो प्रोडक्ट आएंगे ये वो आएगा वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर। और this is a fourth four digit number, तो फोर डिजिट नंबर के जस्ट पहले वाला ही नंबर वो होना चाहिए। तो this is the three digit number which is a perfect square and it is a square of it is square of thirty one, है कि नहीं। तो thirty one is that number. अच्छा, यहाँ पर मैं आपको एक सीक्रेट बताना चाहता हूँ कि देखिए नाइन सिक्स वन जो है किसका Square है, थर्टी वन का Square है। देखिए मतलब यहाँ पे देखिए आंसर आपका क्या हो जाएगा, थर्टी वन। आंसर मैं बता चुका हूँ थर्टी वन होगा, मतलब किस मेथड से, इंस्पेक्शन मेथड से। लेकिन आपको कुछ मैं डीप बताना चाहता हूँ यहाँ पे, कुछ कुछ एक यहाँ पे थोड़ा सा सीक्रेट है। थर्टी वन का जो Square होता है, मतलब thirty one into thirty one करेंगे तो नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन आता है। यदि मैं क्या करूँ, इसके डिजिट्स को इंटरचेंज कर दूँ, मतलब कि वन को इधर और थ्री को इधर, मतलब कि वंस प्लेस को टेंस प्लेस पर, टेंस प्लेस का वंस प्लेस पर, तो ये मिलेगा वन थ्री।
वन थ्री का Square. और यहाँ भी डिजिट्स को रिवर्स कर दूँ, मतलब कि वन को नाइन के पास, नाइन को वन के पास, और सिक्स जहाँ पर है सिक्स को वहीं पर रहने दूँ, तो क्या हो जाएगा वन सिक्स नाइन। समझ रहे हैं? देखिए थर्टीन का Square होता ही है वन सिक्स नाइन और थर्टी वन का Square होता है नाइन सिक्स वन। तो ये खैर आंसर का पार्ट नहीं था, यहाँ पे मुझे आ गया याद तो मैं आपको बता दिया। चलिए अब चलते हैं by long division method, method second, और वो है बाई लॉन्ग डिवीजन मेथड। अच्छा, पहले वाले में जो आंसर आया था वो नाइन सिक्स वन होगा, ओके, क्योंकि वो पूछ रहा है कि which is the perfect which is the perfect square number, तो nine hundred sixty one is the perfect square number which is of three digit, okay. तो this is the answer, not this one, okay. तो लॉन्ग डिवीजन मेथड से भी देख लेते हैं। तो इसमें बस देखेंगे कि which is the, what is the largest three digit number, बताइए। लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर जो होता है वो नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन होता है, है कि नहीं? तो हम क्या करेंगे, इसको लॉन्ग डिवीजन मेथड से निकालेंगे Perfect Square. यदि इसका रिमाइंडर जीरो आता है तो हम कहेंगे कि nine hundred ninety nine is the perfect square number which is of three digit. लेकिन ऐसा होगा नहीं, क्योंकि हम ऊपर देख चुके हैं सॉल्यूशन में नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन है वो। तो हम देखते हैं अभी इससे कैसे निकालेंगे। देखिए रिमाइंडर निकालेंगे, रिमाइंडर को हटाएंगे तो आ जाएगा। देखिए ध्यान से, हम राइट साइड से पेयर बनाते हैं। राइट साइड से यदि पेयर बनाएंगे तो नाइन, देखिए नाइन्टी नाइन का पेयर बना गया यहाँ पे, तो नाइन्टी नाइन का पेयर बन गया। अब यहाँ पे जो एक जो मतलब देखिए राइट साइड से हम सब पेयर बनाते हैं तो नाइन्टी नाइन का एक बन गया है और एक नाइन का छूट गया, तो वैसे रहने दीजिए। अब नाइन में पहले हम डिवाइड करेंगे तो नाइन में उस नंबर से ले जाएंगे, थ्री से ले जाते हैं और थ्री का थ्री से ही मल्टीप्लाई करके ले जाएंगे, थ्री थ्री हो जाएगा नाइन। अब माइनस करेंगे यहाँ पे हो जाएगा जीरो, खत्म हो गया ये, और ये नाइन्टी नाइन को उतार देंगे। अब हम थ्री थ्री को जोड़ देंगे, थ्री थ्री क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा। अब किससे जाएगा, अब एक बार जा ही सकता है, तो वन यहाँ रखेंगे और मल्टीप्लाई भी करेंगे वन से, तो वन वन जा वन, वन सिक्स जा सिक्स। अब यहाँ माइनस कर दीजिए, तो नाइन में से वन जाएगा, कितना बचेगा एट, और यहाँ नाइन में से सिक्स जाएगा थ्री, थर्टी एट। अब क्या करना है कि जो ये रिमाइंडर आ गया ना, अब रिमाइंडर ही आया, अब कोई तो आगे है नहीं कि कोई यहाँ पर डिजिट ही नहीं है जो उसको जिसको उतारा जाए हम, तो थर्टी एट है, thirty eight is the remainder, और ये रिमाइंडर नहीं आना चाहिए यदि, यदि nine hundred ninety nine perfect square होता तो, तो Perfect Square नहीं है वो, इसलिए हम क्या करेंगे कि अब Perfect Square निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि रिमाइंडर को घटा देंगे नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में से, तो हमें जो मिलेगा वो Perfect Square जरूर होगा। तो घटाते हैं तो नाइन में से यदि हम एट माइनस करेंगे तो वन आएगा, नाइन में से यदि हम सिक्स में थ्री माइनस करेंगे तो सिक्स आएगा और नाइन का नाइन रहेगा। तो nine hundred sixty one is the three digit number which is a perfect square. बहुत आसान मेथड है ये, यदि आप लॉन्ग डिवीजन मेथड मास्टर कर लें तो बहुत आसान हो जाएगा। और यहाँ पे लॉन्ग डिवीजन मेथड में एक बात याद, याद रखिए, ये थ्री और वन आया था, ये आपका क्वोशिएंट, ओके ठीक है। तो खैर nine hundred sixty one is the answer. Thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों बताइए, और बिल्कुल मस्त रहिए और मैथमेटिक्स को प्रैक्टिस करते रहिए ताकि आप आगे चल करके मैथमेटिक्स में धुरंधर बन जाएं। Thank you so much again.